नमस्कार। कल फिजिक्स के वेव एंड ऑसिलेशंस पेपर में हमने velocity of transverse wave in stretch string निकाला था और हमने बताया था कि ये वेलोसिटी का जो मान निकल के आता है it is equals to B is equals to square root of T by M. T डोरी में तनाव है जो मूलतः टेंशन के कारण हो रही है और स्मॉल एम डोरी की जो एकांक लंबाई है उसका द्रव्यमान है। आज हम velocity of elastic wave determine करेंगे और आप ये देखेंगे कि अपने सब्जेक्ट में किस प्रकार से रिजल्ट्स एक दूसरे सब्जेक्ट में एप्लीकेबल है। आपने मैकेनिक्स में इलास्टिसिटी पढ़ा हुआ है और इस इलास्टिसिटी में हमने किस प्रकार से हम चारों कोफिशिएंट डिफाइन करते हैं जो है Y, K, eta, sigma, Young modulus, bulk modulus, उनके रिलेशंस ड्राइव करते हैं और उन सबकी एप्लीकेशंस भी हम अनेक स्थानों पर प्रयोग करते हैं। ये स्थान भी कुछ ऐसा ही है। जब हम किसी solid rod पर कुछ फोर्स लगाएंगे तो निश्चित रूप से उस फोर्स के कारण उसके आकार में थोड़ा सा परिवर्तन हो जाएगा, लेकिन जब आप उस फोर्स को हटा लेंगे तो जो solid rod है वो अपनी पूर्व अवस्था में आने का प्रयास करेगी। कारण इलास्टिसिटी है, इलास्टिसिटी के कारण वो अपनी पूर्व अवस्था में आने का प्रयास करती है। तो ये जो मैकेनिकल एक्शन है, इस मैकेनिकल एक्शन के कारण ही सॉलिड में वेव प्रोपेगेशन होता है। मान लीजिएगा <coughs> मान लीजिए मैं सॉलिड के जो छड़ है उसके एक सिरे पर एक एक्सियल इम्पल्स लगाता हूँ। इम्पल्स आप समझते हैं, इम्पल्स का अर्थ होता है फोर्स इनटू टाइम। तो जब हम एक्सियल इम्पल्स लगा रहे हैं, इसका अर्थ हुआ छड़ की अक्ष के अनुदिश आवेग लगा रहे हैं, तो निश्चित रूप से जो इसका प्रभाव होगा उस प्रभाव में एक तरंग वेग से उसका प्रोपेगेशन होगा और यह प्रभाव जो हमने एक्सियल इम्पल्स लगाया है मूलतः लॉन्गिट्यूडनल वेव के रूप में जनरेट होता है, अनुदैर्ध्य तरंग के रूप में प्रोपेगेट होता है, यानी एक वेव प्रोपेगेशन होगा। वेव प्रोपेगेशन मैंने आपको प्रारंभ में बताया है, जब कभी मीडियम में किसी भी प्रकार का डिस्टरबेंस हो, डिस्टरबेंस की एक निश्चित वेलोसिटी हो, तो हम उसको कुल मिलाकर के आ, एक वेव मोशन का नाम देंगे। तो जो लॉन्गिट्यूडनल वेव इसमें जनरेट हो गई है और जो लॉन्गिट्यूडनल वेव जनरेट हुई है वह लॉन्गिट्यूडनल वेव एक एक्सियल इम्पल्स के कारण हो गई है। तो हम अब यंग मॉडुलस और इस तरह के कोफिशिएंट की डिटरमाइन करके इसका जो वेलोसिटी है उस वेलोसिटी को निकालने का प्रयास करते हैं, उस वेलोसिटी को निकालने का सीखते हैं। आप इस डायग्राम को देखिएगा। मैंने इस डायग्राम में जो सिलेंड्रिकल रॉड ली है उसकी एक्स अक्ष के अनुदिश मैं कह रहा हूँ कि मान लीजिए लॉन्गिट्यूडनल वेव जनरेट हो रही है, तो इस केस में वेव प्रोपेगेशन के कारण छड़ का जो प्रत्येक क्रॉस सेक्शनल प्लेन मिलेगा वह क्रॉस सेक्शनल प्लेन अपनी माध्य अवस्था के आगे पीछे कंपन करता है। यानी हमने जो एक्सियल इंपल्स लगाया है उस एक्सियल इंपल्स के कारण इस solid rod का प्रत्येक क्रॉस सेक्शनल प्लेन में मूवमेंट हो जाती है। वह क्रॉस सेक्शनल प्लेन अपनी मीन पोजीशन के टू एंड फ्रो कंपन करने का प्रयास करता है, कंपन करता है, और इसी कंपन का जो इंटीग्रेटेड इफेक्ट है वो ये है कि एक वेव जनरेट हो रही है, वेव प्रोपेगेट कर रही है और इस वेव को हम एक इलास्टिक वेव के रूप में कहेंगे। आप इस डायग्राम पर देखिएगा, मैंने x बराबर जीरो से x और x बराबर x plus delta x दूरी पर दो क्रॉस सेक्शनल प्लेन ए और बी लिए हैं, जैसा कि मैंने डायग्राम में दिखाया है। अब मान लीजिएगा एक्सियल इंपल्स के कारण वेव प्रोपेगेट जो हो रही है उसमें ये क्रॉस सेक्शनल प्लेन ए और बी में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है और जो नए प्लेन हैं वो ए डैश और बी डैश बन रहे हैं।
और इन क्रॉस सेक्शनल प्लेन का जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो किस प्रकार से हो रहा है? ए ए डैश पर जा रहा है, डिस्प्लेसमेंट साई है, बी बी डैश पर चला गया है और बी बी डैश का जो डिस्प्लेसमेंट है वो साई प्लस डेल्टा साई है। हमने ये बात इस डायग्राम में दिखलाई है। तो हम जो ओरिजिनल हमारे प्लेन थे, मान लीजिए ए और बी थे, उनके बीच में जो डिस्प्लेसमेंट था वो डेल्टा एक्स था। एक्सियल इम्पल्स के कारण इसमें इलास्टिक वेव जनरेट हुई है और इलास्टिक वेव जनरेट होने के कारण जो प्रारंभिक लंबाई है उसमें परिवर्तन हुआ है और उस नया जो परिवर्तन हुआ है आप उस डायग्राम से देखिएगा, उसका जो मान है वो हो गया है <clears throat> A dash B dash minus A B, क्योंकि प्रारंभिक जो विस्थापन था वो ए बी है, ए से ए डैश पर चला गया, बी से बी डैश पर चला गया, इसलिए इस लंबाई में जो परिवर्तन हो गया वो ए डैश बी डैश में से यदि हम ए बी कम कर दें तो हमें जो इस एक्सियल इम्पल्स के कारण डिस्प्लेसमेंट नया हुआ है उसका मान हमें मिल गया है। तो इस प्रकार से जो लंबाई में परिवर्तन आ गया है वह लंबाई में परिवर्तन डेल्टा साई आ गया है। मैकेनिक्स की इलास्टिसिटी यानी प्रत्यास्थता में हमने सीखा है विकृति के मान निकालना, स्ट्रेन को निकालना। तो हम लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन निकाल सकते हैं और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन जो होगी वह क्या होगी, ए और बी प्लेन में कितना लंबाई में परिवर्तन हुआ और कितनी उनकी प्रारंभिक लंबाई है, उन दोनों का जो अनुपात होगा वह अनुपात अनुदैर्ध्य विकृति कहलाएगी, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस कहलाएगी। आप देखिएगा चूंकि उसमें जो लंबाई में परिवर्तन हुआ है वो है डेल्टा साई का है, प्रारंभिक लंबाई डेल्टा एक्स है, इसलिए यदि मैं लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन को स्मॉल एस कह रहा हूं तो small S is equal to delta psi upon delta x. Suppose calculus के हम सिद्धांत का प्रयोग करें और डेल्टा एक्स अप्रोचेज जीरो, तो उस केस में हम लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन को delta psi upon delta x से पार्शियल डिफरेंशिएशन कोफिशिएंट में लिख सकते हैं और मैंने इसको इस प्रकार से लिखा है। पुनः हम जानते हैं कि जो यंग प्रत्यास्थता गुणांक है वह यंग प्रत्यास्थता गुणांक प्रतिबल अपॉन विकृति होता है, इसलिए प्रतिबल बराबर हो गया वाई इंटू अनुदैर्ध्य विकृति, अर्थात प्रतिबल बराबर हो गया वाई इंटू एस। वाई क्या है? यंग प्रत्यास्थता गुणांक है। तो इस प्रकार से हमने प्रतिबल का मान निकाला और प्रतिबल का मान यंग प्रत्यास्थता गुणांक Young modulus and longitudinal strain के प्रोडक्ट से दिया जाएगा। तो इस समीकरण की मदद से हम जो क्रॉस सेक्शन प्लेन है उस पर कितना फोर्स लग रहा है उसका मान निकाल सकते हैं, और जो फोर्स आएगा उस फोर्स को डिटरमाइन करने के लिए हमें प्रतिबल की जो समीकरण आएगी उसमें एरिया का गुणा करना पड़ेगा। मान लीजिए अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए है, तो हम बाई एस में यदि ए का मान कर दें, गुणा कर दें, तो हमें लगने वाले बल का मान प्राप्त हो जाएगा। तो हम इस प्रकार से जो बल का मान हमने निकाला है वह बल का मान आ गया F is equal to by S A. ध्यान रहे, जिस प्रकार से जब इस मीडियम में जो सॉलिड मीडियम है डिस्टरबेंस के कारण जो ए तल और बी तल में जो डिस्प्लेसमेंट आ रहे हैं वो समान नहीं है, तो जब डिस्प्लेसमेंट समान नहीं है तो इसका मतलब, इसका अर्थ हुआ, इसका अभिप्राय हुआ कि जो फोर्स है उनके मान भी अलग-अलग होंगे। मान लीजिए जो प्लेन ए है उस पर जो बल लग रहा है वह एफ वन है, तो एफ वन बराबर हो गया बाई ए एस ए, ये समीकरण से लिखा है मैंने। और इसी प्रकार से द्वितीय तल बी पर बल का मान हो गया F two is equal to by A S B. अतः इस एक्स दिशा पर एक्सियल इंपल्स के कारण, एक्सियल इंपल्स के कारण जो इलास्टिक वेव जनरेट हुई है और उससे मीडियम में जो रिजल्टेंट फोर्स निकल रहा है उसका मान हो गया F is equal to F two minus F one. हम इस रिजल्टेंट फोर्स को निकाल सकते हैं और ये रिजल्टेंट फोर्स जो निकल के आता है इसका मान हुआ F is equal to Y A D D X of S delta X. ये एक फोर्स की समीकरण आ गई है और इसमें D D X of S क्षण की लंबाई के अनुदिश अनुदैर्ध्य विकृति में परिवर्तन की दर को व्यक्त करती है। अब आप इस समीकरण में, जिसको कि मैंने समीकरण चार कहा है, स्मॉल एस यानी लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस का मान रख सकते हैं और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस का जो मान है D D X of psi है पार्शियल डिफरेंशिएशन में, इसलिए परिणामी बल का जो मान हो जाएगा वह हो गया वाई यानी Young modulus Y A D two psi Y D X square delta X. यह मान हमने बल का निकाल लिया है। अब हम एक समीकरण में करेक्शन कर सकते हैं। किस प्रकार से, आप देखिएगा जो ज्योमेट्री है डायग्राम से देखिए, तो इस रिजल्टेंट फोर्स की जो समीकरण हमें निकल के आई है, हम इस रिजल्टेंट फोर्स की समीकरण को अब जो समीकरण पाँच है, दूसरी समीकरण न्यूटन के नियम से और निकाल सकते हैं। न्यूटन के जो समीकरण से जो बल के लिए समीकरण निकल के आ रही है, मान लीजिएगा मीडियम का जो डेंसिटी है वो रो है, छड़ के पदार्थ का घनत्व, उसमें उत्पन्न जो त्वरण है वो d two psi by d t square है। तो उस केस में एफ जो होगा एम ए होगा और इस प्रकार से हमने न्यूटन के द्वितीय नियम का उपयोग करते हुए बल की समीकरण निकाल ली है। बल की समीकरण का जो मान आ रहा है वह A rho delta x d two psi by d t square है। तो इस प्रकार से दो बल के समीकरण हमें प्राप्त हो गए हैं। दोनों को तुल्य कर दें, दोनों को बराबर कर दें। जब दोनों को बराबर कर रहे हैं तो हमें गणितीय संबंध प्राप्त हो रहा है d two psi by d t square is equals to Y by rho d two psi by d x square. पुनः हम जो वन डायमेंशनल या थ्री डायमेंशनल वेव इक्वेशन निकाले थे उसके साथ इस जो गणितीय संबंध प्राप्त हुआ है उसकी तुलना करते हैं और उसकी तुलना करने पर हमें बी स्क्वायर का मान प्राप्त हो जाता है और बी स्क्वायर का मान प्राप्त हो रहा है बाई बटा हुआ रो, अर्थात velocity of elastic wave, velocity of elastic expression for the velocity of elastic wave is equals to square root of Y by rho. Y Young modulus है, रो जो छड़ का पदार्थ है उसका घनत्व है। इसका अर्थ हुआ कि कोई सॉलिड सिलेंड्रिकल रॉड है, उसमें यदि लॉन्गिट्यूडनल वेव प्रोपेगेट कर रही हैं तो लॉन्गिट्यूडनल वेव प्रोपेगेट करती हैं तो उसमें वेलोसिटी का जो मान है वह वेलोसिटी का मान यंग प्रत्यास्थता का गुणांक और छड़ के पदार्थ के घनत्व पर निर्भर करता है। यह है आर्टिकल जो आज हमने डिस्कस किया है। परीक्षा में कई बार पूछा गया है, परीक्षा की दृष्टि से ये एक महत्वपूर्ण आर्टिकल है। मेरा आपसे परामर्श है कि आप इस आर्टिकल को गहनता से अध्ययन करें और परीक्षा में अच्छा सफलता प्राप्त करें। धन्यवाद।